नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता लग चुका है, Punjab Police के अंदर नई वैकेंसीज का अनाउंस हो चुका है। माननीय मुख्यमंत्री श्री भगवंत मान जी ने कुछ समय पहले अनाउंस किया था, जितनी भी उनकी मीटिंग्स हो रही हैं, जो भी उनकी सभाएँ हो रही हैं, उसमें वो बार-बार अपनी आने वाली वैकेंसीज को लेकर, युवाओं के रोजगार को लेकर हर दिन नई-नई घोषणाएँ कर रही हैं। और उन्होंने अपनी घोषणा की थी कि इसी साल जो है 2022-2023 की शुरुआत के अंदर, जनवरी के अंदर नई वैकेंसी जो है वो अनाउंस करने जा रही हैं। और उन्होंने 31 जनवरी को ये कर भी दिया और आप लोगों को इसके बारे में जानकारी भी मिल चुकी होगी। Punjab Police के अंदर कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर की वैकेंसीज आ चुकी हैं और जिसकी जो डिटेल जानकारी है वो इस तरीके से है। सबसे पहले अगर हम लोग बात करें सब इंस्पेक्टर की, तो सब इंस्पेक्टर के अंदर एज जो मांगी गई है वो 18 से 28 साल मांगी गई है। बाकी आप सभी कैंडिडेट जानते ही हैं कि ओबीसी कैंडिडेट को अपर एज के अंदर 3 साल की रिलैक्सेशन होती है, एससी कैंडिडेट को अपर एज के अंदर 5 साल की रिलैक्सेशन होती है। रिलैक्सेशन हमेशा जो है वो अपर एज के अंदर होती है। नेक्स्ट, उसके बाद अगर हम लोग बात करें एजुकेशन की, तो यहाँ पर ग्रेजुएशन होना जरूरी है, यानी एसआई की तैयारी के लिए आप लोगों को किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होना जरूरी है। नेक्स्ट, सब इंस्पेक्टर के अंदर आर्म फोर्स के अंदर भी अगर ये अलग से वैकेंसी है तो इसके अंदर भी सिर्फ ग्रेजुएशन ही मांगी गई है। और उसके बाद पेपर के सिलेबस की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये एसआई के पेपर के अंदर 3 सेक्शन होने जा रहे हैं, 3 एग्जाम होने जा रहे हैं, 3 पेपर होने जा रहे हैं। 200 नंबर के 2 एग्जाम रहेंगे, जिसमें जीके को इन्होंने काफी वेटेज दी है, 50 क्वेश्चन की जीके रहेगी इसके अंदर। जीके में अगर आप लोग देखो तो अगर डिटेल से आप इसको सभी को पढ़ सकते हो, पॉलिटी की बात की जा रही है, हिस्ट्री की बात की जा रही है, इंडियन इकोनॉमी की बात की जा रही है, ज्योग्राफी की बात की जा रही है, और उसके अलावा भी सारा मैटर जो है वो करंट अफेयर्स का और उससे रिलेटेड जो भी चीजें हैं वो सारी इसके अंदर शामिल हैं। मैथ्स, मैथ्स के अंदर इन्होंने 30 नंबर का रखा है। आप यहाँ देखते हो हमारे यहाँ पंजाब गवर्नमेंट की जब बात करी जाती है ना, तो सारा का सारा फोकस, सारा का सारा जोर जो है वो जीके के ऊपर दिया जाता है, जबकि मैथ्स और रीजनिंग को नजरअंदाज कर दिया जाता है। और ये बोल दिया जाता है कि रीजनिंग तो बिल्कुल आसान आती है, लेकिन कोई भी चीज आसान है या मुश्किल है, सीखनी तो जरूर पड़ेगी, बिना सीखे तो आसान में भी नंबर नहीं लिए जा सकेंगे। ठीक है जी, तो मैथ्स यहाँ 30 मार्क्स की रहने जा रही है। पंजाबी लैंग्वेज, पंजाबी लैंग्वेज यहाँ पर ये जरूरी अपने को जानना है, ये पंजाब जीके नहीं है, ये पंजाबी लैंग्वेज है। और 20 नंबर का जो है वो पंजाबी लैंग्वेज का पेपर रहेगा, यानी ये फर्स्ट पेपर जो है वो 100 क्वेश्चन का रहने जा रहा है, जिसके अंदर ये बोला गया है कि भी हर एक क्वेश्चन जो है वो 4 नंबर का है। तो ये आप इसको समझ सकते हो भी 2 घंटे के अंदर जो है वो 100 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं, यानी टाइमिंग का तो इसमें कोई विशेष मैटर नहीं करता, टाइमिंग आपको बहुत मिलेगी क्योंकि जीके बहुत ज्यादा टाइम लेता नहीं है। ठीक है, मेन इसमें मैथ्स ही है जिसके अंदर टाइम लगने जा रहा है और 2 घंटे फिर भी बहुत होते हैं, आप इजीली इसको कर पाओगे। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं। मैं आपका समय बिल्कुल कम लूंगा इसके अंदर, ज्यादा डिटेल जो है वो आप लोगों को नेट पे अवेलेबल है, आप देख भी चुके होंगे।
लॉजिकल रीजनिंग, रीजनिंग भी जो है इन्होंने 50 नंबर की रखी है। अगर अपने देखें तो 50 का ये और मैथ्स का जो पोर्शन 30 नंबर का, यानी अगर 50 और 30 80 क्वेश्चन, 200 नंबर का मेन पेपर होने जा रहा है, 100 100 के दो, और उनमें से 80 क्वेश्चन मैथ्स रीजनिंग के रखे गए हैं। यानी आप देख सकते हो मैथ्स और रीजनिंग को खूब वेटेज दी जाती है हर एक एग्जाम के अंदर, ठीक है जी। जीके जो है वो 50 नंबर की आ रही है, मैथ्स रीजनिंग जो है वो 80 नंबर का आ रहा है, ठीक है। उसके बाद सेकंड पेपर में 50 क्वेश्चन तो सीधा सीधा यही रहेंगे रीजनिंग के। उसके बाद 30 क्वेश्चन जो रहेंगे कंप्यूटर का रहेगा और 20 इंग्लिश का रहेगा। तो इंग्लिश का जो है वो यहाँ पर टेस्ट आप लोगों को बढ़िया से अटेम्प्ट करना होगा। और तीसरा पेपर, जैसा कि आप लोगों को जानकारी है कि पंजाब के अंदर आगे आने वाले सभी एग्जाम्स के अंदर जो 50 नंबर का एक पेपर रहेगा, 50 क्वेश्चन का एक पेपर रहेगा, जिसके अंदर अपने को 25 नंबर लेने जरूरी होंगे, ठीक है जी। मैक्सिमम मार्क्स 50 है और 25 क्वेश्चन अपने सही होने जरूरी हैं और कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। ये इसके अंदर रहेगा पंजाबी भाषा का, ठीक है जी। यानी पंजाब में आप पेपर देने आ रहे हो, अदर स्टेट का कोई भी बच्चा पेपर देने आ रहा है तो उसको पंजाबी भाषा जरूर आनी चाहिए। तो सही मायने में ये सरकार ने एक बेनिफिट किया है पंजाब के लोगों के लिए, ताकि अदर स्टेट के जो लोग हैं वो कम से कम आ पाएं और ज़्यादातर वैकेंसीज आप लोगों के ही हाथ लगे, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, ये अपने तीनों पेपर हो चुके हैं। उसके बाद बात हो रही है कांस्टेबल की। कांस्टेबल परीक्षा की अगर हम लोग बात करें तो इसके अंदर क्वालिफिकेशन जो रहेगी वो टेंथ पास, ट्वेल्थ पास रहेगी, ठीक है जी। यानी एसआई का एग्जाम देना है तो आपको ग्रेजुएशन पास चाहिए, और अगर आप लोगों ने कांस्टेबल का एग्जाम देना है तो ये ट्वेल्थ पास चाहिए अपने को। उसके बाद एज जो 18 से 28 दोनों के लिए सेम रखी गई है, यानी यहाँ पर 28 साल तक के ही बच्चे एलिजिबल हो पाएंगे। जैसे पंजाब गवर्नमेंट के बाकी बहुत से एग्जाम होते हैं उसमें 36-37 साल तक आप एग्जाम दे सकते हो, वो यहाँ ऐसा नहीं होने वाला है। यहाँ Punjab Police के अंदर 28 साल ही जो है वो मैक्सिमम एज मानी गई है। इसके अंदर भी जो पेपर रहेगा वो पेपर दो ही होने वाले हैं। दूसरा पेपर तो अपने को पता ही है पंजाबी का फिक्स होना ही है, यानी सही मायने में एक पहला ही पेपर रहने वाला है। उस पहले पेपर के अंदर मैथ्स 20 नंबर का रहेगा, रीजनिंग 20 नंबर की रहेगी। यानी एसआई में देखा जाए तो 200 में से 80 नंबर का मैथ रीजनिंग था, यहाँ 100 में से 40 नंबर का या 40 क्वेश्चन का जो है वो मैथ्स रीजनिंग रहेगा। इंग्लिश 10 नंबर, पंजाबी भाषा 10 नंबर, जनरल अवेयरनेस 35 नंबर और कंप्यूटर जो है वो 5 नंबर का रहेगा। यहां भी अगर हम देखें तो 35 नंबर के अंदर बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे और उन सब के बाद वो 35 नंबर का मैटर तैयार हो पाएगा। जबकि मैथ्स और रीजनिंग अगर आपका स्ट्रोंग हो, मैथ्स और रीजनिंग अगर आपका प्रिपेयर हो, तो आप लगभग हर तरह के एग्जाम के लिए प्रिपेयर महसूस करते हो, क्योंकि चाहे आप बात कीजिए एसएससी की, चाहे रेलवे की, हर जगह जो है वो मैथ्स और रीजनिंग का वेटेज जरूर ज़्यादा रहता है, ठीक है जी। इसके बाद ये सारी डिटेल के बाद आगे अगर हम लोग बात करें तो इन्हीं दिनों के अंदर जल्द ही, जैसा कि गवर्नमेंट आप देख रहे हो कि भी अपने वादे को लेकर बहुत ज़्यादा संवेदनशील है और बहुत अपने कमिटमेंट के अकॉर्डिंग काम कर रही है। अगर उनकी इसी तरीके को, पैटर्न को वो अगर आगे भी फॉलो करते हैं तो बहुत जल्द आप लोगों को पटवारी की भी जो आगे की डिटेल है वो सारी फॉर्म भरने की डेट्स जल्दी आप लोगों को नजर आ जाएंगी। ठीक है जी। तो ये पंजाब पटवारी का एग्जाम है, ये भी आ चुका है। पहले के मुकाबले जो सैलरी है वो भी इन्होंने अब पहले से रिवाइज कर दी है और इसके अंदर भी जो आगे का पैटर्न है वो अपने को पता लगना शुरू हो जाएगा जैसी इसकी डिटेल आती है, फॉर्म भरने जैसे शुरू होते हैं। एग्जाम की जो डिटेल है वो इन्होंने बोला है कि भी नोटिफिकेशन दिसंबर में आ जाएगा और जनवरी के अंदर जो है वो एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगी। हालांकि जनवरी के अंदर अभी तक तो नहीं हो पाया है, लेकिन हम उम्मीद कर रहे हैं कि फरवरी में ये जरूर हो जाएगा। उसके बाद इस पेपर के अंदर भी अगर हम लोग देखते हैं, जो पंजाब पटवारी का पेपर है, इसके अंदर भी जो रखी गई है वेटेज पंद्रह नंबर की जीके है, रीजनिंग बीस नंबर की है और तीस नंबर का मैथ्स आ रहा है, यानी तीस और बीस पचास नंबर इसको दिए गए हैं। इंग्लिश या पंजाबी, इंग्लिश और पंजाबी लैंग्वेज बीस नंबर का, दस दस नंबर का ये रहेगा, पंद्रह नंबर का कंप्यूटर, एग्रीकल्चर दस नंबर का और पंजाब हिस्ट्री दस नंबर की। यानी जीके को वेटेज मिली है यहाँ पर पंद्रह और दस पच्चीस नंबर की, जबकि मैथ्स रीजनिंग को वेटेज मिली है बीस और तीस पचास नंबर की। तो ये आप देख रहे हो कि मैथ्स और रीजनिंग आपका स्ट्रॉन्ग होना बहुत जरूरी है। मैं बार बार मैथ्स और रीजनिंग को इसलिए थोड़ा सा हाईलाइट भी करता हूं क्योंकि नंबर एक बात तो हम लोग जो हैं वो मैथ्स और रीजनिंग के लिए बहुत जाने जाते हैं, क्योंकि बैंकिंग की तैयारी में मैथ्स रीजनिंग बहुत अच्छे लेवल का आता है। यदि आप एक बार दो ढाई तीन महीने लगा के उसको अगर आप स्ट्रॉन्ग बना लेते हो तो आपको आगे हर एक एग्जाम के अंदर बड़ी मदद मिलती है इस तैयारी से। नेक्स्ट, ये जानकारी है आप लोगों की जो स्टेट गवर्नमेंट का हम लोगों ने लास्ट बैच शुरू किया, उसमें बच्चों ने बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिया। लगातार उसके अंदर जो है वो बच्चे पिछले एक महीने से, लगभग 6 जनवरी के बाद एक महीना होने को आ गया है, और इस एक महीने के दौरान बच्चों ने जो है वो उसके अंदर जितना भी पढ़ाया गया है उसको लेकर बच्चे कंप्लीटली सेटिस्फाई हैं। एक अच्छी स्ट्रेंथ के अंदर बच्चे लगातार पढ़ रहे हैं, लगभग फाइव टू सिक्स आवर की उनकी क्लासेस रखी गई हैं और आने वाले समय के अंदर लगातार बच्चों की जो है वो ऑफलाइन क्लास को लेकर डिमांड बनी हुई है। साथ ही बहुत जल्दी जो है वो लगातार ये बच्चे डिमांड कर रहे हैं कि सर Online class भी आप लेके आओ, क्योंकि दूर दराज में जो बैठे लोग हैं उनकी जेन्युइन समस्या है कि हर बच्चा जो है वो बठिंडा नहीं आ सकता या यहाँ रहने के एक्सपेंसेस वो अफोर्ड नहीं कर सकता है। तो ऐसे में बच्चों की डिमांड है कि सर ऑनलाइन कोर्स भी लेके आओ, उसको लेकर भी प्लानिंग चल रही है, जल्दी वो भी आप लोगों को अनाउंस किया जाएगा।
अभी यहाँ पर जो मेन अनाउंसमेंट है वो ये है कि जैसे ये Punjab Police की वैकेंसीज आई हैं, उसके जस्ट बाद से जो अकेडमी के अंदर नए बैच को लेकर क्वेरीज बहुत बढ़ गई है और हम लोग अपना next batch special for state government exam और अब कह सकते हैं कि स्पेशल Punjab Police के एग्जाम को टारगेट करके। देखो, जब आप किसी एक लेवल वाले टीचर के पास पढ़ रहे हो जहां पर आपको हर तरीके का मैटर सीखने को मिले। अभी हमारा जो लास्ट बैच था स्टेट गवर्नमेंट का, उसके अंदर छः घंटे की रेगुलर क्लास चल रही है और छः घंटे में हर सब्जेक्ट की रेगुलर क्लास चल रही है और जल्दी एक एक सब्जेक्ट उसमें ख़त्म होता जाएगा और नेक्स्ट बैचेस शुरू उसमें करते जाएंगे क्लासेज और बिल्कुल टू द पॉइंट आपको मैटर करवाया जा रहा है। तो अगर आप लोग भी ज्वाइन करना चाहते हैं और रिजल्ट चाहिए तो चले आइए। तो ये हम लोगों ने पहली बार ऐसा प्रयास किया है, कुछ हम लोग टैगलाइन लेके आए हैं। हमारी एक पिछले चौदह सालों से एक ही टैगलाइन रही है, सफलता ही हमारी पहचान है और हमने प्रयास किया है हमेशा अपनी इस टैगलाइन को साकार करने का। सिर्फ ये नहीं कि भी यूट्यूब के पॉइंट ऑफ व्यू से लाइंस पे लाइंस डाली जा रही हैं लेकिन उन लाइंस का कोई मतलब नहीं निकले। हमारे यहाँ जो है वो हर लाइन का मतलब निकलता है और इसका मतलब ये है कि हम चौदह सालों से बिना एडवर्टाइजमेंट के, बिना किसी विज्ञापन के अगर कामयाब हैं या चल पा रहे हैं तो उसके पीछे एक ही चीज़ है, वो हमारा रिजल्ट है। अब बारी है स्टेट गवर्नमेंट की, अब बारी है Punjab Police की, अब बारी है पंजाब patwari की। उसके अंदर हम लोग जो है वो पूरी मेहनत कर रहे हैं। मैं किसी तरीके की भविष्यवाणी करने में बिलीव नहीं करता कि हम 700 में से 600 रिजल्ट ला देंगे, 500 रिजल्ट ला देंगे, लेकिन मैं इतना ज़रूर है कि कोशिश ऐसी करेंगे कि बठिंडा के अंदर, बठिंडा शहर के अंदर सबसे ज़्यादा रिजल्ट हमारी एकेडमी से होंगे। ये मेरी एक ज़रूर कोशिश रहेगी। मैं ये इसलिए भी बोल पा रहा हूँ क्योंकि मेरे साथ है एक स्ट्रॉन्ग टीम, एक एक्सपीरियंस टीम। हमारी टीम का हर एक टीचर कम से कम पाँच, छः और सात साल से अपने फील्ड के अंदर काम कर रहा है। मुझे चौदह साल हो गए हैं पढ़ाते को, फोर्टीन ईयर से मैं इस लाइन के अंदर हूँ। मेरी टीम का हर एक सदस्य है मिनिमम, मिनिमम पाँच साल से इस फील्ड के अंदर है और पाँच साल से वो अपने सब्जेक्ट का एक्सपर्ट है। तो आप लोग इसीलिए बिलीव भी कर सकते हो कि बढ़िया से बढ़िया तैयारी करवाएंगे जिसमें मैक्सिमम रिजल्ट हम लोग ला सकें। हवाई बातें करने में हम बिलीव नहीं करते हैं, हम प्रैक्टिकली काम करने में बिलीव करते हैं। तो ठीक है बच्चों, तो ये आज की इस वीडियो में जानकारी थी कि नेक्स्ट जो बैच हम लोग शुरू करने जा रहे हैं वो 10 फरवरी शुक्रवार को, जैसा कि हम अपना हर एक बैच Friday को शुरू करते हैं, 9:30 की इसकी टाइमिंग रहेगी। शुरुआत में कुछ एक दिन जो क्लास है वो 4 आवर्स की रहेगी, उसके बाद इसको बढ़ाकर 6 आवर का बना दिया जाएगा। हमारी इस एकेडमी के अंदर हमेशा एक चीज़ का विशेष ध्यान दिया जाता है, डिसिप्लिन का माहौल रहता है। तो जो बच्चे डिसिप्लिन में रहकर पढ़ सकें, जो रेगुलर क्लास लगा सकें, जो 4 से 6 घंटे बैठने की हिम्मत रख सकें, वही बच्चे ज्वाइन कीजिए। ऑफलाइन ये क्लास मैं आप लोगों को अनाउंस कर रहा हूँ। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ आप लोग अपनी इस तैयारी को लेकर खूब मेहनत कर रहे होंगे और खूब प्रयास आने वाले दिनों में आप कर रहे होंगे और जल्दी आप लोग जो है वो 2023 2023 बहुत से बच्चों के लिए, बहुत से युवाओं के लिए एक बहुत ही भाग्यशाली साल है, रहने वाला है। किस वे में? जैसा कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आम चुनाव आ रहे हैं और उन चुनावों को लेकर सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रेशर है कि युवाओं को रोजगार दिया जाए। और जल्दी आप देखोगे एसएससी में, रेलवे के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट के जो महकमे है, डिपार्टमेंट है, जैसे आरबीआई, ईपीएफओ, ईएसआईसी, एलआईसी, एलआईसी की भी अभी वैकेंसी आ चुकी है। इन सबको लेकर जो है वो लगातार आपको वैकेंसीज नजर आने लगेगी। तो बच्चों कमर कस लो, तैयार हो जाओ। वाकई अगर आप सोचते हो कि जीवन में कुछ करके दिखाना है, कुछ बदलाव लाना है, तो वो बदलाव लाने का समय अब आ चुका है। ये 2023 आप लोगों के लिए बहुत भाग्यशाली रहने वाला है। धन्यवाद।